So Hello Everyone, आज हम इस वीडियो में कोल इंडिया शेयर के बारे में बात करेंगे जो शेयर का प्राइज है यहाँ पे 228.20 पैसे है और इस शेयर में आज हमें जो है 0.65% तक के नेगिटिव रिटन्स देखने को मिले है आगे हम इस शेयर के 1 मंथ के रिटन्स की बात करते हैं तो 1 मंथ में जो शेयर है उसमें हमें 2% तक के नेगिटिव रिटन्स देखने को मिले है साथी अगर हम max में all time की यहाँ पर बात करते हैं तो all time में share में हमें 34.48% तक के यहाँ पर जो है negative returns देखने को मिले है आगे हमें share के market cap face value और beta की बात करते हैं तो यहाँ पर price level की हिसाब से जो share की market cap है वो 1,40,386 करोड है वहीं जो face value है वो 10 है और बात करते हैं beta की तो वो 0.73 है आगे हम इस share के यहाँ पर resistance और support level के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर इस share के जो price level है वो कभी uptrend और downtrend की तरफ जाता ही रहता है लेकिन अगर आप इस share को long term के perspective से hold करके रखते हैं तो यहाँ पर जो इस share में आपका risk है वो थोड़ा कम रह सकता है लेकिन अगर आप इस share को short term के perspective से hold करके रखते हैं तो short term के perspective से जो यह share है थोड़ा बहुत यहाँ पर risk ही है